इस साल वट सावित्री वरत 19 मै यानि के शुक्रवार को है जैस्ट मास की अमवश्या को वट सावित्री का वरत रखा जाता है हर साल जेस्ट माहा के कृष्ण पक्ष की अमावश्या पर महिलाई अपने पती की रक्षा और लंबी उम्र के लिए वत्सावित्री का वरत्त करती है इस बार 19 मैं को गज केसरी योग के साथ शस राज योग भी लग रहा है जेस्ट मास के कृष्ण पक्ष की अमावश्या तिथी का शुबारम 18 मई दिन गुरुवार को रात 9 बच कर 42 मिनट से होगा जेस्ट मास के कृष्ण पक्ष की अमावश्या तिथी का समापन 19 मई दिन शुक्रवार को रात 9 बच कर 22 मिनट पर होगा ऐसे में उद्यातिती के अनुसार वट सावित्री का वरत 19 मई दिन शुक्रवार को रखा जाएगा वट वरिक्ष की पूजा का विशेस महत्व होता है धार्मिक मानिताओं के अनुसार वट वरिक्ष में ब्रह्मा, विश्नु और महेस्तीनु देवताओं का वास है इसलिए वट वरिक्ष के नीचे बैठकर पूजन और वरत कता सुनने से सभी मनुकामना ये पूरी होती है वट वरिक्ष को ज्यान, निर्वान और दिरगायू का पूरक माना गया है जो सुहागन स्री वट सावित्री का वरत रखती है और बर्गत के वरिक्ष की पूजा करती है उसे अखंद शौभाग के का फल मिलता है और उसके सभी कस्ट दूर होते है वट सावित्री कबरत रखने से पती पत्मी के बीच आपसी प्रेम बढ़ता है और व्यवाहिक जीवन में मधूरता भी आती है